हेलो दोस्तों मैं सिंख साब आप से भी का स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल पर आज हम सुरू करने जा रहे हैं एल्कॉ्ट करेंगे इसके आपको मिल रहे होंगे तो पहले तो आपको यह पता हुनां सभी होता है यह बेंजी नहीं इसके उपर लगा दो इसको दुनिया किस नाम से नाम से तो तीन चीज़ देखेंगे एक आपकी प्रिप्रेशन दूसरा इंपोर्टेंट नेम्स और तीसरा इसकी चलो सबसे पहले हम इसको बनाते कैसे हैं पहला सेंपल तरीका है फ्रॉम बैंजीन सल्फोनिक एसे इसको बना रहे हैं इस इस टू एसटू ओ7 तो बैंजीन को ओपर क्या जाता है वंको सल्फोनिक एसे मिल गया पर इसकी रेक्सन की साथ कराते तो इसकी पर याखा जाता है हमने क्या कर लिए फिनॉल कुमन लिया दूसरी रियक्षोन से होती है फ्रॉम डाइज़ोनियम सौल्ट डाइजान एसे फ को दिखाई दिए रहा है कोछ इस तरीकिस होता है यहां पर आपका एंट्रिपल वॉन्ट एन सी यह प्लस और यह मायरस इसको क्या बोलते हैं पूरा का पूरा वहां पर इसको प्रिप्रेशन केमिकी रेक्शन सब्टेटिल में दिखेंगे क्यों में थे पहले तो क्यों मिन समझेए इसका फॉर्मूला क्या होता है बेंजीन पर एश्यक्रोपाल गूरुप आ जाए जैसे घृची टेरी यहां आप क्या करो इसको बड़ागा यहां से आपका निकल जाएगा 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 अलग हो जाएगा टाइरेक्ट उसमें से पूछ लिया गया इतना इंपोटेंट फिर दूसरा है कैसे बना यह आपका इसकी रियक्षन आप नहीं होगी बट एन वेग्स के साथ करवाते साथ नहीं आट इस प्रोसे स्कूम क्या वोलते हैं डा चाहिंस बना सकते हो प्रप्रेशन थी और सेंपल ठीक questions जिसे आपका Cresol है, fenol ना इस पर benzene पर या रहे है रहे है और CS3, S3 ता इसको मैं क्या भोले है Cresol, बाकी Ortho Meta hinter pair BC ça保, यहांप़ और यहांपर ortho है, यहांपर आ जागा Meta यहांपर आ जागा Pera, इसके बाद category की बात करते है, तो OHOS 2 हो चाह रहे हैं, यह जो आपके यह जितने फ्लोचार्च आप देख रहे हो यह इनकी हल्प मैंने लिए ओसफाल बुक्स से आपने कई बार इसका नाम भी सुना हुगा ठीक है डिसक्रिप्समायन लिंक सबसे पहले यदि आप इसकी रियक्शन करवाते हो बीयार्टू सीएश्टू और टेंपरिशर क्या है दो चीज़ें करता है आप्स की ब्रोमीन के साथ रेक्शन करा रहे हैं पर इसके बाद ब्रोमीन से जब हैक्सें 0で तो bromine यह जो BR है तो क्या करता है और तो दोनों और तो पोजिशन पाटक कर देता है और अपना पेरा पर भी आ जाता है तो इसके बेसेस पर तीन-चार कुर्संस इन्होंने पूछ रखें सिर्फ इन दोनों की इस पर और इस पर जहीं में से तीन-चार कुर्संस पूछ सकें तो आप देख सकते हो किलना यह important है और एडवांस में यहां से पूछे गई है यह portion बहुत जादा important है इसके बाद यदि आप इसकी रेक्शन concentrated HNO3 के साथ कराते हो concentrated तो भी आपका NO2 कहां पर आ जाता है सब जगे आ जाता है और तो पर दौनों और तो पर और एक पेरा इसको 246 Trinitro Phenol इसका क्या है IPAC नेम है तो भी कभी पूछें तो देख लिए पर यदि आप Phenol की reaction यदि आप Phenol की reaction किसके साथ करवा रहे है जिंक डेस्ट के साथ करवा रहे है तो हमको क्या मिल जाता है डायक्ट आपका बेंजीन मिल जाता है तो कभी भी यदि आपको कहीं ऐ आए कि Phenol से Phenol दिया है और बेंजीन में करवाट करना है तो जिंक डेस्ट को याद कर ली यह आपकी हल्प करेगा है ना तो जो रियक्सेंस करवर्जन है इसमें बहुच जादे इंपोर्टेंट है इसका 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 इसके बाद यह आप फिनोल की reaction डायलूट एचनो 3 के है मैजर क्यों होगा क्योंकि यहां पर पल्सन कम होगा इसके बाद एक और इंपोर्टेंट रियक्सन है एक और इसकी रियक्सन करवा रहे तो बैसके लिए क्या हो जाता है और हमको बैंजो क्यों रूप को बना सकते हैं सीधे सीधे बॉंड कर दो तो यह सारी एक्शन से आप है खतम होती है अब वो इंपोर्टेंट रियक्शन्स नेम रियक्शन्स बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और कई बार पूछा जाता है इसको समझ लिए बोर्ड में भी ते दनादन पूछते हैं वह लिखवाई लेत क्या मिल जाता और तो पोई इसमां वह जाता है लिक फिनॉम तका क्या जाता है और इसकी इस प्लसत कोडल के यह active metal है, active metal क्या करते हैं, जहां पर भी इनको acidic hydrogen दिखता है, तो वो क्या करते हैं, H2 gas वहाँ से निकाल देते हैं, यहां से क्या करेंगे, H2 gas निकाल देंगे, तो H2 gas निकाल दी, और दर क्या जाए आपका O-, तो यह product आपका बन रहा होगा है, इसको फटापड मैं लिख देता हूँ, यह reaction से कभी, इसमें आपको confusion नहीं होना है, बिल्कुल भी, कि यह आपका phenol है, ठीक है, ध्यान से देखना, यह आप इसकी reaction करवा रहे हैं, किसके साथ, एक है आपका NaOH plus CO2, दूसरा है आपका CHCl3 plus KOH, आपकोर्स यहां पर आप H plus दे acid, क्या बोलते हैं, salicylic acid, इसके बाद, यदि आप इधर CHCl3 और KOH के साथ reaction करवाते हो, तो जो product बनता है, वो क्या है, आपका LDHड आता है, यहां पर, तो OH, CHO, इसको हम क्या बोलते है, salicylic LDHड, salicylic LDHड, ठीक है, अब यह जो ऊपर वाली reaction से, salicylic acid, इसको हम बोलते है, callway reaction, कौनसी, callway reaction, जो कि बहुत important है, और यह जो नीचे वाली reaction है, इसको हम बोलते है, रीमर, टीमर, रीक्शन, बहुत ज़्यादा important है, यह दोनों reactions, फिनोल के cases में, ठीक है, कई बार यह पूछ ली जाते हैं, जैसे SN1, SN2 आपर होती थी, यहां पर रीमर, टीमर, रीक्शन, और callway reaction, तो IHOP के board में आप इसको अच्छे से लिख पाऊए, तो इस तरीके से हमने फिनोल का जितना भी, सासा आप cover कर लिया है, एक ही flow chart के द्वारा, ठीक है, तो पहले हमने कुछ preparation देखे थी, important compounds देखे थी, और इसकी chemical reaction देखे, अब एक important information आप सभी के लिए, जैसे कि यह जो chapter है, आपका alcohols है ना, phenols और ether, तो हम क्या करने हैं, इसको तीन पार्ट में cover कर क्या कर रहे हैं, तीन पार्ट में इसको cover कर रहे हैं, ठीक है, एलकोहल में, इसका तो हमने करा चुका है, यह ना, दूसरा आज हम क्या देखने है, फ्रोल्स, यदि किसी का यह चूट गया है, तो link discussion दे रखे होगी, वहाँ से आप जाके देख सकते हो, इसका आने वाला है, तीक है, जा लूपन, बाइब बाइब, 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 बाइब,